नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। राष्ट्रपति चुनाव के वोटिंग होने के बाद से बीजेपी केजरीवाल पर दरअसल जबरदस्त तरीके से हमला कर रही है। अब सवाल उठ रहा है कि इसके वजह क्या है, पूरा मामला क्या है। आइए पहले आपको समझाते हैं। राष्ट्रपति चुनाव में तमाम विपक्षों ने draupadi murmu को समर्थन किया, लेकिन सिर्फ aam aadmi party यानी केजरीवाल एक ऐसी पार्टी रही है, केजरीवाल एक ऐसे मुख्यमंत्री रहे हैं जो खुलकर yashwant sinha का समर्थन कर रहे हैं और समर्थन करते ही उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि बीजेपी से खुला जो है वो जंग छेड़ दिया है उन्होंने। और यही वजह है कि अब ये जो बहस है राष्ट्रपति चुनाव का, वो aam aadmi party वर्सेस बीजेपी यानी केजरीवाल वर्सेस पीएम मोदी के साथ हो चुका है। आज यही जानेंगे कि ये खुला जंग जो छेड़ दिया है केजरीवाल ने, इसका खामियाजा क्या भुगतना पड़ेगा। बेहद खास मेहमान इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं शाहिब। शाहिब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, आपने देखा कि कल किस तरीके से चुनाव जो है शांतिपूर्ण रहे, बहुत अच्छी बात है कि हुआ, लेकिन एक क्रॉस वोटिंग को लेकर मामला बिगड़ा।
जी। जी बिल्कुल।
लेकिन इस बीच में आ, सबसे पहले सवाल यहाँ से शुरुआत करते हैं, क्या लगता है आपको draupadi murmu जीतेंगे या फिर yashwant sinha?
देखिए, जिस तरीके से रुझान लग रहे हैं उससे साफ देखिए, क्योंकि पूर्व से ही अनौपचारिक तरीके से, क्योंकि देखिए सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश और वहां पर सबसे ज्यादा <coughs> सपा के भी विधायकों ने भी क्रॉस वोटिंग करके draupadi murmu का समर्थन कर दिया था और जो भाजपा में है वो तो समर्थन कर ही रहे थे।
बिल्कुल।
और क्योंकि सबसे बड़ा राज्य है तो विधायकों की संख्या ज्यादा है आसिफ वहां पर, तो इस वजह से काफी और, और कई सारे विपक्ष जैसे झारखंड में जेएमएम हो गई, झारखंड मुक्ति मोर्चा, और फिर वहां पर ये उड़ीसा में हो गए आपके बीजद पार्टी, तो सारा समर्थन उन्हें मिला।
हम्म। हम्म हम्म ठीक है। मैं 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 रोकना चाहता हूँ इसलिए क्योंकि आपने झारखंड का जब जिक्र कर दिया, आप दरअसल खुद ही झारखंड से आते हैं तो बाखूबी वहाँ की राजनीति को परख रख रहे हैं।
जी। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल बिल्कुल।
हेमंत सोरेन दरअसल जो है कांग्रेस से मिलकर सरकार चला रहे हैं, गठबंधन की सरकार है, तो उनको जो है yashwant sinha का समर्थन करने की करने के बजाय उन्होंने draupadi murmu को कर दिया समर्थन।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि वो भी तो विपक्ष से आते हैं।
जी बिल्कुल।
इसको कैसे समझा जाए कि वो उन्होंने जो है draupadi murmu का समर्थन किया, क्यों?
जी देखिए, कांग्रेस की जहां तक बात है आसिफ, तो कांग्रेस हर राज्य में जहां भी गठबंधन से उन्होंने सरकार बनाई है, तो जिस पार्टी के साथ वो गठबंधन करते हैं तो वहां पर वो पार्टी उन्हें हमेशा नीचा दिखाती रहती है।
हम्म। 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 हम्म।
और अगर हम बात करें झारखंड की, क्योंकि मैंने झारखंड की राजनीति को बड़ी गहराई से देखा है, तो वहां पर लगातार चाहे कोई भी मुद्दा हो, राज्यसभा में सांसद का उम्मीदवार भेजने का मुद्दा हो या कोई भी मुद्दा हो, कांग्रेस हमेशा वहां पर झारखंड मुक्ति मोर्चा के द्वारा फटकार कांग्रेस को लगती रहती है, नीचा कांग्रेस को दिखाई देती, क्योंकि अभी जिस तरीके से राज्यसभा सांसद को लेकर के वहां पर राजनीति में विवाद छिड़ा था, उसके बाद फिर पार्टी के आला कमान से हेमंत सोरेन के बातचीत के बाद सारे जो थे रुक गए।
हम्म। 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 हम्म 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 हम्म। हम्म।
और हेमंत सोरेन ने कहीं एक बार फिर से ये दर्शा दिया है कि कांग्रेस को झारखंड में मायने नहीं लगाती है।
ठीक है। ओके, तो मतलब इसमें बीजेपी का कोई हाथ नहीं है।
जी देखिए, बीजेपी का हाथ है। देखिए आसिफ, जिस तरीके से लगातार हेमंत सोरेन भाजपा के खिलाफ तीखा टिप्पणी करते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि देखिए अभी अनुमान लगाया जा रहा है, राजनीति के चाणक्य कुछ बताते हैं कि अभी झारखंड की राजनीति में एक बड़ा भूचाल आने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से 12 जुलाई को देवघर में national हवाई अड्डे का जो उद्घाटन हुआ, वहां नरेंद्र मोदी पहुंचे थे और वहां नरेंद्र मोदी के सामने क्योंकि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के तेवर काफी बदले हुए दिखे।
हाँ। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
अभी जिस तरीके से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के जो करीबी हैं विधायक प्रतिनिधि, उनके करीबियों के ऊपर छापेमारी ईडी ने की थी और साढ़े ग्यारह करोड़ के लगभग कैश वहां से बरामद किया था। तो उसके बाद से हेमंत सोरेन ने तीखी टिप्पणी जो है भाजपा के खिलाफ करना बंद कर दी और उन्होंने एक घंटे बंद कमरे में अमित शाह से मुलाकात भी की थी। तो कई तरीके के कयास झारखंड में लगाए जा रहे हैं और अब भाजपा के खिलाफ तीखा टिप्पणी करने से हेमंत सोरेन बच रहे हैं।
ठीक है। लेकिन इसको कैसे देखा जाए कि अरविंद केजरीवाल ने yashwant sinha का समर्थन किया, वो भी विपक्ष में है, तो एक तरफ विपक्ष जहां draupadi murmu को समर्थन कर रहा है, लेकिन वहीं अरविंद केजरीवाल aam aadmi party जैसे पार्टी जो है खुलकर समर्थन कर रही है, इसको कैसे देखा जाए?
जी। जी बिल्कुल। जी। जी जी देखिए, क्योंकि aam aadmi party हर राज्य में अपना पैर पसार रही है। अभी मध्य प्रदेश में उन्होंने नगर निगम के चुनाव में पैर अपने कदम बढ़ाए और वहां पर उन्होंने अच्छी खासी जीत रानी अग्रवाल के साथ हासिल की। तो कहीं ना कहीं देखिए aam aadmi party के, के लिए दोनों ही विपक्ष हैं, चाहे वो भाजपा हो चाहे वो कांग्रेस हो। लेकिन कांग्रेस लगातार आम आदमी पर, aam aadmi party पर इल्जाम ये लगाती रहती है कि aam aadmi party भाजपा का बी ग्रुप है। तो कहीं ना कहीं अब जब हिमाचल और गुजरात के चुनाव, विधानसभा चुनाव आ रहे हैं, वहां पर भी aam aadmi party को अपना बनाना है, वहां पर भी पैर पसारना है। तो कहीं ना कहीं क्योंकि वो क्षेत्र देखिए मुख्यतः विपक्ष वहां पर देखिए सत्ता में भाजपा है और मुख्य विपक्ष वहां पर कांग्रेस है, तो कहीं ना कहीं ये दिखाने के लिए कि भाजपा के बी ग्रुप नहीं है aam aadmi party, इस वजह से yashwant sinha का उन्होंने खुल करके समर्थन किया।
हम्म।
हालांकि उन्होंने draupadi murmu का विरोध नहीं किया, उन्होंने कहा कि हम सम्मान करते हैं, लेकिन फिर भी हम
yashwant sinha का समर्थन किया तो ऑटोमेटिक ही विरोध हो गया ना। लेकिन एक सवाल ये भी है, अ, अ, खास करके मैं, अ, लेना चाह रहा हूँ सहदेव, वो ये कि yashwant sinha को उन्होंने वाकई में समर्थन दिया है या फिर इसी बहाने बीजेपी पे जो भड़ास था वो निकाल लिया है कि भाई हम आपके खुले विरोधी हैं और खुलकर हम आपका विरोध करेंगे?
जी। जी। हाँ जी देखिए जी देखिए, जंग का ऐलान तो उन्होंने कर दिया और सिर्फ बीजेपी के खिलाफ ही नहीं किया, उन्होंने पहले से भी, चाहे वो कांग्रेस हो या कोई भी पार्टी हो, उनके खिलाफ पहले से aam aadmi party जंग छेड़ते आ रही है, लेकिन भाजपा के खिलाफ इस बार उन्होंने खुल करके जंग छेड़ दी है।
क्या एक जंग का ऐलान कर दिया उन्होंने?
ये बात क्योंकि अभी अग्रेतर जो गुजरात में चुनाव आने वाले हैं और हिमाचल प्रदेश में चुनाव आने वाले हैं, तो वहां पर रणनीति तय करने के लिए भाजपा की रणनीति को बाखूबी aam aadmi party समझ रही है।
हम्म।
इस वजह से उन्होंने खुले तौर पर उन्हें अपना दुश्मन करार दे दिया, yashwant sinha का समर्थन।
ठीक है, ओके।
अ, अगर मायावती का जिक्र करें जो बीएसपी के प्रमुख हैं, उन्होंने भी draupadi murmu का समर्थन किया।
जी। जी बिल्कुल। जी।
ओपी राजभर जो अखिलेश के साथ उनका पार्टी का जो है गठबंधन है, उन्होंने भी जो है दरअसल draupadi murmu का समर्थन किया।
जी। जी।
उद्धव ठाकरे, संजय राउत, तमाम लोग और हेमंत सोरेन का आप आपने बता ही दिया।
जी बिल्कुल।
अगर yashwant sinha जीत जाते हैं फिर इन विपक्षी दलों का क्या हो जाएगा, इन नेताओं का क्या हाल रहेगा अगर yashwant sinha जीत जाते हैं तो?
जी देखिए, अगर yashwant sinha जीत जाते हैं, ये तो काफी दूर की बात आपने कर दी आसिफ, क्योंकि अनौपचारिक अनौपचारिक तरीके से आप देखिए तो yashwant sinha हार चुके हैं और draupadi murmu एक तरीके से जीत चुकी है।
हाँ। ठीक है, ठीक।
आप मेरी बात को समझिए आसिफ, ये तो 21 जुलाई को जी बिल्कुल जी।
लेकिन आपका भी तो नहीं नहीं आपका भी तो प्रिडिक्शन ही है ना, एग्जिट रूप एग्जैक्ट रूप से तो नहीं आया।
देखिए अनुमान आंकड़े जो बता रहे हैं आसिफ, कि वो यही बता रहे हैं कि draupadi murmu जीत।
हाँ हाँ। नहीं नहीं, ये तो सबको पता है कि जिसकी सरकार होती है उम्मीदवार उन्हीं के जीते हैं, लेकिन चर्चा अभी देख रहे हैं ना, जिस तरह से कंपटीशन देखा गया yashwant sinha के, अगर विपक्ष अगर नहीं टूटता तो फिर डर तो था बीजेपी को, अगर नहीं था तो फिर जेपी नड्डा साहब, अमित शाह जी, तमाम लोग विपक्ष के नेताओं को फोन कर समर्थन क्यों मांग रहे थे?
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। हाँ। जी। जी देखिए, भाजपा जब कुछ ना कुछ कहती है तो अपना तगड़ा और अपनी रणनीति को तय करके कहती है।
हाँ। हाँ।
जैसे महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे ने कहा था कि हम सरकार कैसे बनाएंगे, तो वहां पर राजनीति के चाणक्य कहे जाते हैं अमित शाह, आप इस बात को जानते हैं आसिफ।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ, हाँ।
उन्होंने उनसे भरोसा दिलाया था एकनाथ शिंदे को कि सारे विधायक योग्य भी साबित होंगे और हम सरकार भी बनाएंगे, और वैसा ही हुआ, सरकार भी बनी।
हम्म। चाणक्य चाणक्य कहे जाते हैं फिर 2019 में फेल क्यों हो गए? वही शिवसेना उन्हें धोखा दे दी।
देखिए दो जी बिल्कुल, शिवसेना ने उन्हें धोखा दे दिया, लेकिन दोबारा से फिर से उन्होंने 5 साल अभी पूरे ही नहीं हुए।
हाँ। हाँ।
और देखिए गेम किस तरीके का सेट किया मिसल, मिशन कमल को खिलाने के लिए महाराष्ट्र में, कि सारे विधायकों को, शिवसेना के विधायकों को बागी कर दिया।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। ठीक है, एक आखिरी सवाल की ओर रुख कर रहे हैं शाहजेब, अ, अगर इसको कैसे समझा जाए, एक तरफ लोग ये कह रहे हैं कि दरअसल draupadi murmu आदिवासी, आप झारखंड से आते हैं बखूबी जानते हैं, इस वजह से उन्हें सिंपैथी मिला, लोगों का प्यार मिला और विपक्ष भी उन पर जो है मेहरबान हो गए।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल बिल्कुल।
yashwant sinha के नो डाउट इसमें कि चांसेस कम है, बहरहाल अब देखना होगा कि इसको कि कौन जीता है कौन हारता है।
हम्म जी। जी बिल्कुल।
अगर yashwant sinha अ, जो है अगर राष्ट्रपति बन जाते हैं, अगर मगर में ही सवाल है क्योंकि draupadi murmu का भी उसी में सवाल है, क्या वाकई में बीजेपी को डर था अगर वो जीत जाते तो कानून पास कराने में, सिग्नेचर लेने में, तमाम चीज़ों में, अब draupadi murmu अगर जीत जाते हैं अ, तो क्या फायदा होगा देश को?
जी बिल्कुल। जी। हम्म। हम्म। देखिए draupadi murmu अगर जीत जाती है देश का फायदा नहीं। देखिए यहाँ पर जो draupadi murmu को सारे आदिवासी राज्य, चाहे वो मेघालय हो, मिजोरम हो, वहाँ का समर्थन मिल रहा है आसिफ, तो इसमें सबसे बड़ी बात है कि आदिवासियों का उत्थान, ठीक है, लोग समझ रहे हैं कि आदिवासियों का उत्थान होगा राष्ट्रपति बनने से draupadi murmu के, लेकिन वो एक बात नहीं समझ पा रहे हैं कि draupadi murmu उसी पार्टी की उम्मीदवार है जिस पार्टी जो केंद्र सरकार जो है, जिस जो हमेशा से आदिवासियों के विरोध में रही है, आदिवासियों के कानूनों का संशोधन करते हुए आई है।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 ठीक है। हम्म।
तो जिस तरीके से अभी रामनाथ कोविंद दलित समाज से आते हैं, तो उनका क्या, दलित समाज का क्या उत्थान हो गया, या दलित समाज का कौन व्यक्ति खड़ा होकर के छाती चौड़ा करके कह सकता है कि है ना हमारे राष्ट्रपति बैठे हुए हैं रामनाथ कोविंद, कोई भी ऐसा नहीं कहता।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो उसी तरीके से जब सत्ता सुख मिल जाता है आसिफ, और जो अगर draupadi murmu को बोल दिया। और draupadi murmu का तो ये कार्यकाल ही रहा है, क्योंकि मैं झारखंड में उन्हें उनको करीब से पढ़ा है, देखा है, तो उनका कार्यकाल रहा आदिवासियों के मुद्दों में वो हमेशा से चुप रहती है, तो भाजपा कहीं ना कहीं देखिए इस्तेमाल कर सकती है draupadi murmu का।
हम्म। जी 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 हाँ हम्म। एग्जैक्टली, और यही वजह है कि रामनाथ कोविंद चाहे दलित परिवार से आते हों या फिर draupadi murmu आदिवासी से, इसी कार्ड में विपक्ष पूरे चक्रव्यूह में फंस गया और यही वजह है कि आज बीजेपी जो है बीजेपी की इतनी तारीफ हो रही है।
जी। फंस गया, विपक्ष टूट गया। जी बिल्कुल।
देखना होगा आखिर कि इसको क्या एक छोटा सा उम्मीद है yashwant sinha के लिए, क्या उस पर वो खड़े रहेंगे, क्या वो पूरा हो पाएगा, ये एक बड़ा सवाल है। बहुत बहुत शुक्रिया साहब जी हमें इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। चलो आज के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहे SPN9NEWS। नमस्कार।